छात्रों, मैं आपका शिक्षक दीपक सिंह, व्यावसायिक और GK के थोड़ा सा कुछ रह गया है तो एट पार्ट जो हमने आठ पार्ट भाग दिए हैं आपके, वो लगभग GK आपका एनसीसी के लिए ठीक है। बाद में हम लोग जब इस पर डिस्कस करेंगे तो जीडी के लिए या सिपाही के लिए या लेखपाल के लिए अलग से उसको स्टडी करेंगे। अभी तो फ़िलहाल इतना ही GK सफिशिएंट है और इस हफ्ते में एनसीसी की संभावना बनती है पूरी की पूरी कि आपको फॉर्म वगैरह और आपकी फॉर्मेलिटीज़ पूरी की जाए, फॉर्म वगैरह भरा जाए और साथ ही साथ आपको एनसीसी से रिलेटेड और भी संभावनाएँ इसी हफ्ते में हैं। आप लोग अपनी टीसी आइडेंटिटी कार्ड वगैरह कंप्लीट कर लीजिए। ये बार बार मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। डिग्री कॉलेज में भी जो छात्र हैं वो भी अपना आ, डिग्री कॉलेज में मतलब बारह पास कर गए हैं जो, वो भी अपना टीसी मार्कशीट ले लें। कॉलेज में हमारे महावीर इंटर कॉलेज में तो आ चुकी है कई दिन से, टीसी में थोड़ा टाइम लग जाता है एक दो दिन का, तो इसलिए तुरंत अप्लाई करके उसको लेके और वहाँ एडमिशन तुरंत हो जाएगा क्योंकि बगल का कॉलेज है। इसमें कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे कि आ, आपका एक अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण आई ए ई आर, ये एक फुल फॉर्म में है और इसका अगर आप देखें तो ये ऑस्ट्री ऑस्ट्रिया में है इसका मुख्यालय। और एक है आपका ये श्रम से रिलेटेड है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन I L O, और खाद्य एवं कृषि से है एफ ए क्यू, अक्सर पेपर में देखते हैं। डब्ल्यू एच ओ को अभी आप देखते हैं, विश्व स्वास्थ्य संगठन, ये भी अभी कोरोना में चल ही रहा है। ये जिनेवा में इसका, स्विट्ज़रलैंड में इसका मुख्यालय है। और फिर उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिससे अभी पैसा वगैरह सब देखा जाता है, आ, तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ये I am F इसको कहते हैं। और फिर उसके बाद यूनिसेफ, ये आपको मिलिट्री में मिलेगा, ये न्यूयॉर्क में है इसका हेड ऑफिस अमेरिका में, और पेरिस फ्रांस में है यूनेस्को का। और अंतर्राष्ट्रीय विकास संगठन I D A, और संयुक्त राष्ट्र संघ के ये संघ विभिन्न विभिन्न अंग हैं, करीब संयुक्त राष्ट्र संघ में चौवन देश हैं। और ये आपका आ, इनको आपस में चुना जाता है, किसी को अगर जोड़ना हो तो ये वोटिंग द्वारा चुने जाते हैं।
और ये डाक संघ है यूपीयू, सार्वभौमिक डाक संघ, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार आईटीयू, ये इंटरनेशनल, ये जिनेवा में ये भी है स्विट्ज़रलैंड में। और उसके बाद आपका विश्व मौसम जिससे आप जानते हैं तो डब्ल्यू एम ओ, ये आपका विश्व मौसम का ज्ञान आपको। और अंतर्राष्ट्रीय समुद्र की संगठन, ये भी आपके आर्मी से जुड़ा हुआ वर्ड है, तो यह एफ एम ओ अंतर्राष्ट्रीय समुद्रिक संगठन। और विश्व बौद्धिक संपदा संपटन, ये भी डब्ल्यू I P O. और ये व्यापार का तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन आप जानते ही हैं, विश्व व्यापार संगठन, ये आपका उन्नीस सौ पंचानवे में जिनेवा में भी है, स्विट्ज़रलैंड में, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो आज के लिए यही फुल फॉर्म में लगभग यही GK है आपका आज के लिए। और इस हफ्ते में संभावना आपकी है पॉसिबिलिटी एनसीसी की, और आगे जैसा होगा मैं निश्चित आपको बताऊंगा ग्रुप में, और जो भी क्वेश्चन हो आप उसमें लिख सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगा अपने तरफ से जवाब देने की, नहीं होगा तो किसी से पूछ के दूंगा। मेनी मेनी thanks छात्रों, और best of luck for NCC.